Ronaldo world cup dream is over. जी हाँ दोस्तों, वर्ल्ड कप ख़त्म हो चुका है पुर्तगाल और रोनाल्डो के लिए। रोनाल्डो का आखिरी वर्ल्ड कप था। मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि ये मोरक्को से बाहर होगी। मोरक्को अच्छा खेल रही है, पर मैं चाहता था कि अगर ये सेमीफाइनल तक पहुँचे, चाहे ये England से आ रहे चाहे france से आ रहे, मेरे को दुख नहीं था क्योंकि बस सेमीफाइनल तक पहुँचे, क्योंकि ये टीम डिजर्व करती थी। पर दूसरी टीम भी काफ़ी कुछ, इतना कुछ स्पेन को हरा के, बेल्जियम को हरा के यहाँ तक पहुँची है। पहली अफ्रीकन टीम मोरक्को जो वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में पहुँची है। पहले तो मैं जोरदार ताली तो नहीं बजा सकता, हल्की सी क्लैपिंग मोरक्को के लिए कि काफ़ी अच्छा खेला, बेल्जियम स्पेन को बाहर का रास्ता दिखाया। What a what a game. पहला हाफ तो बिल्कुल ऐसा चला जैसे कि पुर्तगाल ने कभी football ही ना खेलो, बिल्कुल हवाई बॉल वगैरह। जैसे ही उन पर एक गोल पड़ा तब जाके वो थोड़ा बॉल ग्राउंड चला रहे थे, अपने पास ज़्यादा रख रहे थे, थोड़ा बीच में पास वास खेल रहे थे। पर सेकंड हाफ में इतने चांस मिले। गोलकीपर बोनो, बोनो भाई, बोनो भाई ने तो भाई, बोनो भाई ने बोला कि भाई ज़्यादा प्रैक्टिस, अच्छी फिनिशिंग करके आओ मेरे सामने, तभी तभी खाऊँगा मैं गोल। जाओ फ्लिक्स ने एक शॉट मारा था जो रोनाल्डो ने उसके लिए बनाया था, थोड़ा सा हल्का सा वो बॉल अगर किनारे में जाती ना तो बोनो खा सकता था गोल, पर अच्छा सेव करा बोनो ने। और जो फर्स्ट हाफ में जो ब्रूनो फर्नांडिस ने मारा, वो भले ही अंदर चेन चला रहा हो बॉक्स पे, पर वो भी क्रॉस बार से लग के बाहर चले गए। भाई इतनी गंदी किस्मत पुर्तगाल वालों की। एंड पेपे भाई ने जो लास्ट में गोल छोड़ा, भाई अगर गोल पड़ जाता ना तो पेपे हीरो बन जाता, अगर जीतती तो। मैं नहीं चाहता था कि यार पुर्तगाल क्वार्टर फाइनल में बाहर हो, कम से कम सेमीफाइनल में पहुंचे, थर्ड प्लेस के लिए खेले या फाइनल में खेलने के लिए पहुंचे। But Ronaldo world cup is Ronaldo world cup dream is over दोस्तों। लास्ट वर्ल्ड कप था, क्या पता यूरो कप खेल ले, कुछ पता नहीं है। कैमरा मैन ने रोनाल्डो को टर्नर में भी नहीं छोड़ा, पर काफ़ी सैड मोमेंट था यार। मुझे भी थोड़ा पाँच छः मिनट अजीब सा लग रहा था यार, रोनाल्डो को लास्ट वर्ल्ड कप, पेपे भाई का भी। अब तो एक जीरो से हरा दिया है मोरक्को ने और पहुंच चुकी है विश्व कप के सेमीफाइनल में पहली अफ्रीकन टीम मोरक्को। काफ़ी अच्छा खेला, एक भी गोल नहीं खाया पूरे वर्ल्ड कप में, एक गोल खाया वो भी ऑन गोल, बट काफ़ी अच्छा खेल रही है मोरक्को। गुड विशेष की ये france के साथ भी अच्छा खेलें। दूसरा मैच जो England वर्सेस france हुआ, भाई बहुत ही फास्ट गेम चल रहा था।
मज़ा आ रहा था देखने में, ऐसे नहीं कि बोरियत मैच जैसे ब्राज़ील और क्रोएशिया का चल रहा था, बिल्कुल अटैक ही नहीं मारी थी क्रोएशिया वाले, बिल्कुल बीच में। ब्राज़ील वाले भी थोड़ा उनके साथ डर गए थे, थोड़ा वो भी अटैक कम कर रहे थे। पर England वर्सेस france जो गेम हुआ वो काफ़ी फास्ट चला, काफ़ी मज़ा आया देखने में। एंड पहले ही हाफ़ में जो चौमिनी ने क्या गोल मारा भाई दूर से, मज़ा आ गया देख के। बिल्कुल खड़े खड़े शॉट आगे से बेलिंगम ने कवर कर दिया था, पर पता नहीं कैसे किनारे से निकल गए और बिल्कुल इतने कोने में घुसी कि पी फोर्ड के पास कोई मौका नहीं रोकने का। भाई क्या ही गोल मारा चौमिनी ने, मज़ा आ गया। सेकेंड हाफ़ स्टार्ट इक्यानवे मिनट में पेनल्टी मिली, साका ड्रिबलिंग कर रहा था। चौमिनी ने टैकल करा, पेनल्टी मिल गई। हैरी केन ने पेनल्टी कंसीड करी। एक एक की बराबरी में आ गए थे England. बट france चाहते थे कि हम नब्बे मिनट में ख़त्म करें गेम को। जिरोड भाई ने गोल मारा। वैसे तो <laughs> जिरोड भाई को क्या बोलना, हैरी मगवायर भाई पता नहीं क्यों हमेशा ऐसे मैच में पिट जाता उसकी कोई गलती नहीं थी यार, पता नहीं किस्मत ही खराब है उसकी। हमारी टीम में भी एक प्लेयर है निशान जदली, उसे हम दबड़ी बोलते हैं, वो भी ऐसा अगर एक गलती करते तो उसी पे गोल पड़ जाता है। तो वैसी हैरी मगवायर की भी ऐसी कहानी है, उसके शोल्डर में लग के गोल पोस्ट में चले गए भाई, कोई उसे कुछ नहीं। क्या यार Harry Maguire, bad luck, unlucky man. तिरासी मिनट में एक और पेनल्टी मिल गई थी England को, बट हैरी भाई भाई वो पेनल्टी देख के मेरे को हँसी आ रही है, और हँसी इस बात की आ रही है कि बहुत से लोग Ronaldo को पेनाल्डो पेनाल्डो बोलते हैं कि पेनल्टी बहुत इजी होता है। भाई पेनल्टी कुछ इजी नहीं होता, कम से कम बॉक्स के अंदर तो रखता भाई, मतलब गोल के अंदर तो रखता, फ्रेम में तो रखता, सेव होती तो कोई बात नहीं, पर बाहर मज़ा नहीं आया। बराबरी कर सकती थी, क्या पता जीत भी सकती थी। England काफ़ी अच्छी लग रही थी यहाँ france से, france काफ़ी अटैकिंग खेल रही थी और काइल वाल्कर ने बिल्कुल शांत रखा एम्बाप्पे को। भाई एम्बाप्पे को कुछ करने नहीं दिया। जैसे एम्बाप्पे इसको, एम्बाप्पे स्किल्स कर रहा था पीछे पास, आगे बॉल डालने के बजाय पीछे पास। काइल वाल्कर ने काफ़ी शांत रखा एम्बाप्पे को, मज़ा आया ये बैटल देखने में, तो काफ़ी मज़ा आया। बट वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल फिक्सर सभी के सामने आ चुका है। अर्जेंटीना बेटी की क्रोएशिया से अपना ग्रुप स्टेज का बदला जरूर लेगी। दो हज़ार अठारह में जो थ्री नील पीटा अर्जेंटीना को ग्रुप स्टेज में, सेमीफाइनल में वो टीम एक बार फिर से। दूसरी तरफ सेमीफाइनल france वर्सेस मोरक्को। भाई कोई भी गेम इजी नहीं है अब तो। मोरक्को को इजी लेना बहुत बेकार है भाई, मोरक्को जीत सकती है पर france भी बहुत अच्छी है भाई। मेरे को लग रहा है कि france स्पेन और पुर्तगाल की तरफ तो नहीं खेलेगी, थोड़ा अच्छा खेलेगी, घुस के मतलब बॉल जैसे चलाते हैं भगा भगा के। इसमें भी एक और बैटल देखने को मिल सकती है, हाकिमी वर्सेस किलियान एम्बाप्पे, एक ही टीम के लिए खेलते हुए पीएसजी प्लेयर दोबारा आमने सामने एक दूसरे के सामने बैटल में दिखते हुए। अब देखेंगे भाई क्या होगा, कैसे होगा।
It's coming home it's coming home they going on home शायद इट्स कमिंग होम का मतलब ये था। <laughs> England वालों, कितनी अच्छी टीम थी यार। तुम्हारी तुमका, तुम्हारा ब्राज़ील वालों को तो लग रहा था कि सेमीफाइनल तो, तो पक्की पहुंचेगी। ब्राज़ील। खैर वो बात हम पहली वीडियो में कर चुके हैं। सेमीफाइनल फिक्सर आ चुके हैं। ट्यूसडे को खेला जाएगा अर्जेंटीना वर्सेस क्रोएशिया, फिर france वर्सेस मोरक्को। भाई बहुत डर लग रहा है कहीं मोरक्को फाइनल में ना पहुँच जाए। भाई कुछ भी हो सकता है इस वर्ल्ड कप में। ये वर्ल्ड कप बहुत ही खतरनाक हो रहा है। अफ्रीकन टीम, अफ्रीकन टीमों ने भी काफ़ी अच्छा खेला, एशियन, एशियन टीमों में भी काफ़ी अच्छा खेला। यूरोपियन कंट्री में बस france, England, एक दो कंट्री दिखे मेरे को खेलते। अच्छा, Ronaldo भाई के लिए बहुत बुरा लग रहा है। खैर कोई बात नहीं, अब लियोनेल मेस्सी के पास मौका है, लास्ट डांस, लुका मॉड्रिच और बस ये दो बचे जो L M ten, Lionel Messi, Luka Modric, L M ten. ये लास्ट वर्ल्ड कप इन दोनों के लिए देखते हैं कौन जीतता है। बाय बाय भाई, मिलते हैं सेमीफाइनल के दौर में। Bye bye.